कि आत्मा में इतना वजन होता है कि जिन्दा इंसान डूब जाता है और मुर्दा तेरता रहता है। नमस्कार साथियों कहते हैं किसी भी मनुष्य के जिवित होने का प्रमान यह होता है कि उसके अंदर आत्मा का वास होता है। साथियों, जब आत्मा शरीर छोड़ कर चली जाती है, तो मनुष्य की मृत्ति हो जाती है, सवाल यह है कि आत्मा में कितना वजन होता है, क्या आत्मा में इतना वजन होता है, कि जिन्दा इंसन पानी में डूब जाता है, और मुर्दा पानी की सतह पर तेरता रहता है, जब कई इंसानों को ले जाने वाली नाव पानी में नहीं डूपती, तो फिर नाव के बिना एक इंसान पानी में क्यों डूप जाता है? साथियों, पानी में केवल वही वस्तु डूप पाती है, जिसका घनत्व याने डेंसिटी पानी से अधिक होता है. जिहां, लकड़ी का घनत्व हमेशा पानी से कम होता है, इसलिए वह पानी के उपर तेरती रहती है. लकड़ी के आयतन के अनुसार, यानि के वोलिम के अनुसार, उस पर वजन रखा जा सकता है, फिर चाहे वह कोई मनुशी हो या वस्तु. इनसान के शरीर का घनत्व, यानि के डेंसिटी 1.08 होता है, जबकि पानी का घनत्व, पानी के डेंसिटी 1.01 होती है. सात्यों, यही कारण है कि इनसान का शरीर पानी में डूब जाता है. शरीर तो यही है, लेकिन म्रत्व के बाद वही शरीर, जो पानी के भीतर डूब गया था उपर की तरफ आने लग जाता है पानी की सत्वा तक आ जाता है सातियों हम आपको बताना चाहते हैं कि पानी में डूबे हुए मनश के मृत्वी के ततकाल बाद उसका शरीर पानी की सत्वा पर नहीं आता बलकि उसमें कुछ समय लगता है सातियों पानी यदि ठंडा है तो ज़्यादा समय लग सकता है और पानी अगर गर्म है तो समय कम लगता है दरसल मनुष की बोडी डीकंपोज होना शुरू हो जाती है इस स्थिति में करोडो बेक्टिरिया डेट बोडी को नश्ट करना शुरू कर देते है इनके कारण बोडी में बहुत छोटे छोटे छिद्र बन जाते है जिसके कारण बोडी का घनत्व कम होता जाता है अब जैसे ही बोडी का घनत्व यानिकी डेंसिटी 1.01 से कम होती है तो पानी के सता पर आना शुरू हो जाती है कुल मिलाकर सारा खेल घनत्व का है यानिकी डेंसिटी का है आत्मा का इससे कोई सम्मंध नहीं है कर दो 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 जादानिकी डेंसिटी का बड़ कर दो का है